प्रभु येसु ख्रिस्त का स्पर्श हमें संपूर्ण जीवन की ओर ले जाता है।
ये Radio Veritas Asia का हिंदी अनुष्ठान Satyaswar है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय एक वाक्य संख्या उनतीस से उनचालीस तक। वे सभागृह से निकलकर याकूब और यूहन्ना के साथ सीधे सिमोन और अंद्रियास के घर गए। सिमोन की सास बुखार में पड़ी हुई थी। लोगों ने तुरंत उसके विषय में उन्हें बताया। ईसा उसके पास आए और उन्होंने हाथ पकड़कर उसे उठाया। उसका बुखार जाता रहा और वह उन लोगों के सेवा सत्कार में लग गई। संध्या समय सूरज डूबने के बाद लोग सभी रोगियों और अवदूतग्रस्तों को उनके पास ले आए। सारा नगर द्वार पर एकत्र हो गया। ईसा ने नाना प्रकार की बीमारियों से पीड़ित बहुत से रोगियों को चंगा किया और बहुत से अवदूतों को निकाला। वे अवदूतों को बोलने से रोकते थे, क्योंकि वे जानते थे कि वह कौन है। दूसरे दिन ईसा बहुत सवेरे उठकर घर से निकले और किसी एकांत स्थान पर जाकर प्रार्थना करते रहे। सिमोन और उसके साथी उनकी खोज में निकले और उन्हें पाते ही यह बोले, सब लोग आपको खोज रहे हैं। ईसा ने उन्हें उत्तर दिया, हम आसपास के कस्बों में चले, मुझे वहाँ भी उपदेश देना है, इसलिए तो मैं आया हूँ। और वे उनके सभागृहों में उपदेश देते और अवदूतों को निकालते हुए सारी गलीलिया में घूमते रहते थे।